Hello friends, welcome back our YouTube channel. आज हम अप्रेंटिस की वैकेंसी जो निकल कर आ रही है उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। इसमें सभी चीज़ के बारे में आपको बताएंगे, क्या योग्यता होनी चाहिए, कितना पैसा मिलेगा और ऑनलाइन डेट कब तक है। चलो हम नोटिफिकेशन रीड करते हैं। ये रहा हमारा नोटिफिकेशन जो कि सत्ताईस छः दो हज़ार बाईस को पब्लिश हुआ था, अर्थात सत्ताईस जून 2022 को पब्लिश हुआ था। और इसकी अगर ऑफिशियल साइट की बात करें तो आप देख सकते हैं, हम वैसे भी अपने सभी वीडियो में ऑफिशियल साइट की लिंक दे देते हैं और नोटिफिकेशन साइट की भी लिंक दे दे, दे देते हैं, ताकि किसी बच्चों को ऐसा ना लगे कि ये फेक वीडियो हो। आप खुद भी जाके देख सकते हैं। अगर हम इसमें ओपनिंग डेट की बात करें तो 27 जून 2022 से ये फॉर्म अप्लाई होना प्रारंभ हो चुका है और 26 जुलाई 26 जुलाई 2022 को ये फॉर्म अप्लाई होना बंद हो जाएगा, एप्लीकेशन क्लोज हो जाएगा। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप इसको भरने के इच्छुक हैं तो आप इस डेट से पहले अपना फॉर्म को फिल कर दें। अगर इसमें हम एलिजिबल ट्रेड की बात करें तो आप देख सकते हैं टोटल ऑफ वैकेंसी, आप ये कॉलम में देखेंगे टोटल ऑफ वैकेंसी हैं और ये कॉलम में आपकी पूरा आप देख सकते हैं कि कितना किसमें क्या है। तो चलो कुछ का हम डिस्कशन कर लेते हैं। जैसे Carpenter की टोटल कितना, you are की सत्रह पोस्ट हैं, देख सकते हैं। Electrician है, Fitter है, Machinist है, पेंटर है, Welder है। इसी तरह अगर टोटल वैकेंसी की बात करें तो टोटल वैकेंसी हमारी कितनी है, 600 पोस्टें हैं। क्या टोटल वैकेंसी 600 पोस्टें हैं। और आप बता दें हम इसमें इंजीनियरिंग डिग्री, डिप्लोमा और कोर्स कंप्लीटेड एक्ट अप्रेंटिस, मतलब जिनके पास इंजीनियर डिग्री है और डिप्लोमा है तो वो इस फॉर्म को अप्लाई करने के योग्य नहीं होंगे। केवल इसमें iTi बच्चे वाले बच्चे ही फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अगर इसमें हम डिसेबिलिटीज़ की बात करें तो डिसेबिलिटी, ब्लाइंडनेस, लो विजन और हियरिंग और लोको लोकोमोटर डिसेबिलिटी, इसका आपको सर्टिफिकेट होगा तभी आपको आपको इसमें फ़ायदा मिलेगा। अर्थात आपके पास अगर सर्टिफिकेट नहीं है तो आपको इसका कोई लाभ नहीं होगा। इसमें सारा कुछ मेंशन हुआ किया हुआ है। अगर एबिलिटीज़ की बात करें तो एबिलिटीज़ कंडीशन है हमारी कि आपकी एज 15 से 24 के बीच में होनी चाहिए। अगर आप एस सी एस टी या ओ बी सी या पी डब्ल्यू एस से आप पी डब्ल्यू डी से बिलोंग करते हैं तो आपको आपको एज में रिलैक्सेशन तीन साल का ओ बी सी के लिए और पाँच साल का एस टी एस सी के लिए और दस साल का पी डब्ल्यू डी के लिए मिलेगा। चलो हम इसमें आगे बात करते हैं कि आपकी ट्रेनिंग पीरियड कितने टाइम की रहेगी। तो आपकी जो ट्रेनिंग पीरियड वन ईयर की रहेगी, iTi वालों बच्चों के लिए वन ईयर रहेगी। और जो फ्रेशर हैं अर्थात विदाउट iTi, अर्थात टेंथ के आधार पर या मैट्रिक के आधार पर, बात एक ही है, टेंथ या बोल टेंथ या बोलो या मैट्रिक बोलो, तो उनके लिए ट्रेनिंग दो साल की रहेगी। और आप पूरा इसको नोटिफिकेशन अच्छे से रीड भी कर सकते हैं। देखो फ्रेशर की दो दो ईयर की है।
और अगर हम बात करें इसमें स्टाइपेंड कितना मिलता है और या सैलरी कितनी मिलती है, तो स्टाइपेंड जो फ्रेशर हैं, जो उनको फर्स्ट ईयर उनकी दो साल की होती है ना, तो उनको फर्स्ट ईयर में छः हज़ार रुपये मिलेगा, फर्स्ट ईयर में छः हज़ार रुपये मिलेगा और सेकेंड ईयर में उनको सात हज़ार रुपये मिलेगा। जो ITI वाले बच्चे हैं उनके लिए सात हज़ार रुपये पर मंथ मिलेगा, पर मंथ सभी के आधार पर इतना मिलेगा। और इसमें आपको डिस्क्राइब किया भी गया है, during the second year of apprenticing training there shall be in increase of दस परसेंट इन द प्रेस्क्राइब्ड. मतलब आपको अगर आप एक ईयर से ज़्यादा तो आपको दस परसेंट बढ़ा के आपको तीन साल में दस परसेंट बढ़ा के दिया जाएगा। अगर आप एक साल और बढ़ा करते हैं तो आपको पंद्रह परसेंट आपको स्टाइपेंड या सैलरी बढ़ा कर मिलेगी। हाउ टू अप्लाई, तो हाउ टू अप्लाई में आप देख सकते हैं इनकी लिंक दिया हुआ, आप इससे कैंडिडेट आगे रजिस्टर करेंगे, फिर उसके बाद अप्लाई करेंगे। अगर बच्चे बहुत मात्रा में कमेंट करते हैं कि हमें अप्लाई करने की विधि या प्रोसेस को फुल डिटेल से बताएँ तो हम उसको भी वीडियो बना देंगे, मगर आपको कमेंट करना पड़ेगा। और हम इसमें बात करें तो प्रोसेसिंग इसमें सौ रुपये, ओनली सौ रुपये जनरल और ओबीसी के लिए सौ रुपये इसमें ऑनलाइन फीस है। और S C S T P W के लिए के लिए या वोमेन कैंडिडेट के लिए आप देख सकते हैं S C S T P W D और वोमेन कैंडिडेट के लिए कोई इसमें फ़ीस का प्रावधान नहीं है, मतलब ऑनलाइन फीस नहीं जमा करना पड़ेगा। फिजिकल स्टैंडर्ड और इसमें भी वही नियम लागू होगा जो सभी अप्रेंटिसशिप में लागू होता है। अर्थात आप किसी प्राइवेट सेक्टर या सरकारी सेक्टर से अगर आप अप्रेंटिसशिप कर रहे हैं या कर या कर चुके हैं तो आप इसके लिए एलिजिबल नहीं होंगे। अगर आपकी ट्रेड भिन्न है, आप जैसे Fitter से कर चुके हैं और फिर इलेक्ट्रि Electrician से करना चाहते हैं या कोपस करना चाहते हैं तो आपकी हो जाएगी। अगर आप वही ट्रेड से एक बार अप्रेंटिसशिप कर चुके हैं और दोबारा करना चाहते हैं तो आपकी अप्रेंटिसशिप पूरा नहीं होगी। Thanks for watching. और अगर आपको इसका नोटिफिकेशन आपको रीड करना है तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप में भी शेयर कर देंगे और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी हम इसका लिंक प्रोवाइड कर देंगे।